Top five best Vivo smartphones under 20000। दोस्तों जो वीवो स्मार्टफोन ब्रांड है ना, वो अपने बहुत ही अच्छे कैमरे की क्वालिटी के साथ साथ टॉप नॉच लेवल के डिजाइन और अपने इनोवेटिव स्मार्टफोन्स के लिए जाना जाता है। पहले इस बजट में इतने कुछ खास वीवो के स्मार्टफोन्स अवेलेबल नहीं थे, पर रिसेंट टाइम में वीवो ने बजट सेगमेंट में बहुत ही अच्छा काम करा है। तो अगर आप भी अभी के टाइम पे पंद्रह बीस हजार के बजट में कोई सा एक बेस्ट वीवो का स्मार्टफोन ढूंढ रहे थे तो मेरी ये आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि आज की इस जबरदस्त वीडियो में मैंने आज आपके लिए आपके बजट और यूजेस के अकॉर्डिंग पांच बेस्ट वीवो स्मार्टफोन्स को सेलेक्ट किया है, जो कि आपको बारह तेरह हजार से लेकर बीस हजार के बजट में देखने को मिल जाएंगे। तो बिना किस तरीके इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट नंबर फिफ्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वह आता है वीवो की तरफ से T2x। दोस्तों अगर आपको बारह तेरह हजार के बजट में कोई ऐसा एक जबरदस्त लेवल का लेटेस्ट वीवो का स्मार्टफोन चाहिए तो T2x को आप जरूर कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बजट के अकॉर्डिंग एक बहुत ही अच्छा पावरफुल लेवल का फाइव जी प्रोसेसर मिलता है, अच्छी कैमरे की क्वालिटी भी मिल जाएगी। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.58 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एक I P S L C D panel मिलती है, जो कि एक ड्रॉप नॉच वाली पैनल है। सिक्सटी एच का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 6020 वाला एक पावरफुल फाइव जी प्रोसेसर मिलता है। बजट के अकॉर्डिंग अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। Out of the box smartphone Android 13 पे आता है, फनटच 13 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 18 वोल्ट के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरा सपोर्ट मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शूटर और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको टेन एटी पी तक की वीडियोस थर्टी एफ पर रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलेगा। Super night mode, slow motion और टाइमलेस जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाएंगे। एक्सटेंडेड रैम का सपोर्ट मिलता है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का four GB RAM plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट आपको करंटली देखने को मिलने वाला है eleven thousand nine hundred ninety nine rupees में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट नंबर फोर्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वीवो की तरफ से Vivo T1 5G। दोस्तों थोड़ा सा पुराना स्मार्टफोन है, पर स्टिल अगर आपका बजट है अभी के टाइम पे पंद्रह हजार के आसपास है और इस बजट में आपको one of the best specs के साथ आने वाला वीवो का ही स्मार्टफोन चाहिए तो आप T1 5G के साथ जा सकते हैं। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.58 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एक I P S L C D panel मिलती है, जो कि वन ट्वेंटी एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। यहाँ पर भी आपको एक ड्रॉप नोच वाला डिजाइन देखने को मिलता है। थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन जैक और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। बात करें प्रोसेसर की तो क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 695 वाला प्रोसेसर मिलता है, जो कि 15,000 के बजट में आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। Smartphone out of the box Android पे आता है, फनटच 12 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 18 वोल्ट के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सैमसंग का जी एन वन वाला सेंसर है, दूसरे और तीसरे कैमरा टू प्लस टू मेगापिक्सल के हैं। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको टेन एटी पी तक की वीडियो रिकॉर्ड करने के साथ साथ बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाते हैं। एक्सटेंडेड रैम का सपोर्ट दिया गया है, टर्बो कूलिंग सिस्टम मिल जाएगा। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का four GB RAM plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट आपको करंटली देखने को मिलने वाला है fifteen thousand nine hundred ninety rupees में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर थर्ड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वीवो की तरफ से Vivo T2 5G।
दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है ना Vivo T1 5G का एक अपग्रेडेड वाला वेरिएंट है और यहाँ पर आपको थोड़ी सी बेटर स्पेसिफिकेशन भी मिलती है। तो अगर आपका बजट है सोलह सत्रह हज़ार के आसपास है और इस बजट में आपको ऐसा एक बेस्ट वीवो का स्मार्टफोन ढूंढ रहे थे तो आप T2 के साथ जरूर जा सकते हैं। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.38 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। डिजाइन वही आपको ड्रॉप नॉच वाला मिल जाएगा, 90 एच का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, 39 इंच की पिक ब्राइटनेस भी मिल जाएगी। बात करें प्रोसेसर की तो क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 695 वाला प्रोसेसर मिलता है, जिसका अंततः काउंट स्कोर आपको चार साढ़े चार लाख के आसपास मिलेगा। Out of the box smartphone Android 13 पे आता है, फनटच 13 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 4500 एम एच की बैटरी है जो कि 44 वोल्ट के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरा सपोर्ट मिलेगा, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, ओआईएस और ईआईएस दोनों का सपोर्ट दिया गया है, एंटी शेक कैमरा है। दूसरा कैमरा यूजलेस 2 मेगापिक्सल का दिया गया है, फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको bokeh flare, portrait mode, super slow motion, timelapse और प्रो मोड जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिलने वाले हैं। फाइनली बात कर लेते हैं प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का six plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट आपको करंटली देखने को मिल जाएगा sixteen thousand nine hundred ninety nine rupees में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर सेकंड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वीवो की तरफ से वीवो वाई हंड्रेड ए। तो दोस्तों अगर आपको अभी के टाइम पे ट्वेंटी थाउजेंड के बजट में कोई सा एक बेस्ट वीवो का ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन चाहिए तो रिसेंटली लॉन्च वीवो की तरफ से वाई हंड्रेड एक अच्छी चॉइस हो सकती है। प्राइसिंग थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिल जाती है, पर अगर आप एक ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं जहां पर आपको बजाज कार्ड पे कोई सा स्मार्टफोन परचेस करना है या फिर ऑफलाइन मार्केट से परचेस करना है तो आप इस स्मार्टफोन को जरूर कंसिडर कर सकते हैं। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.38 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है जो कि एक ड्रॉप नॉच वाली पैनल के साथ आता है। 90 एच का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, 39 इंच की पिक ब्राइटनेस दी गई है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और बैक में आपको कलर चेंजिंग एजी ग्लास वाला डिजाइन मिलता है। यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 695 वाला एक पावरफुल 5G processor मिलेगा, जिसका अंततः काउंट स्कोर आपको साढ़े चार लाख के आसपास मिलने वाला है। Out of the box smartphone Android 13 पे आता है, फनटच 13 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 4500 एम एच की बैटरी और 44 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है। बात करें कैमरे की तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलता है, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, ओआईएस और ईआईएस दोनों का सपोर्ट मिलता है। दूसरे और तीसरा कैमरा 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के दिए गए हैं। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको हाइब्रिड इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट मिल जाता है, उसके साथ साथ bokeh flare, portrait mode, pro mode और सुपर नाइट मोड जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाएंगे। एक्सटेंडेड रैम का सपोर्ट दिया गया है, I P fifty four का सर्टिफिकेशन है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का eight GB RAM plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट आपको करंटली देखने को मिल जाएगा twenty one thousand nine hundred ninety nine rupees में। प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा जरूर है, पर अगर आपको एक ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन ही चाहिए तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं बजट बढ़ा के। बाकी ऑलमोस्ट सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आपको वीवो की तरफ से टी टू फाइव जी देखने को मिल जाता है, जो कि आपको सत्रह हजार के बजट में मिल जाएगा।
आप उस स्मार्टफोन को भी कंसिडर कर सकते हैं। उसके बाद फाइनली बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर वन पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है वीवो की तरफ से Vivo T two Pro five G। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को मैंने उन लोगों के लिए रखा है जिन्हें एक अल्टीमेट लेवल का वीवो का स्मार्टफोन चाहिए और जो अपने बजट रेंज को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो बाईस से तेईस हजार के बजट में आपको अभी के टाइम पे वीवो की तरफ से T two Pro five G देखने को मिल जाएगा, जो कि एक अल्टीमेट लेवल के स्पेक्स के साथ आता है। बहुत ही अच्छा और नियर टू फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर मिल जाएगा, ब्यूटीफुल कर्व डिस्प्ले वाला डिजाइन दिया गया है और तगड़ी स्पेसिफिकेशन मिलने वाली है। बात करें स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, जो कि एक ब्यूटीफुल थ्री डी कर्व डिस्प्ले है। वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, थर्टीन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस और बैक में आपको एजी मैट ग्लास वाला डिजाइन मिलता है। बात करें प्रोसेसर की तो मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड वाला एक नियर टू फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर मिलता है, जिसका अंततः काउंट स्कोर आपको सात से साढ़े सात लाख के आसपास मिल जाएगा। Out of the box smartphone Android thirteen पे आता है, फनटच थर्टीन पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिलने वाला है। फोर्टी सिक्स हंड्रेड एम एच की बैटरी मिल जाती है, जो कि सिक्सटी सिक्स वोट के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरा सपोर्ट मिलेगा, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, ओआईएस और ईआईएस दोनों का सपोर्ट मिल जाता है। दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का दिया गया है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी वीडियो मिलेगा। स्मार्टफोन के मेन कैमरा में आपको 4K तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाता है। हाइब्रिड इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट दिया गया है। बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स मिलने वाले हैं। एक्सटेंडेड रैम का सपोर्ट मिल जाएगा। फोर डी गेम वाइब्रेशन मोटर है, vapour chamber liquid cooling system है, L P D D R four S की रैम है, U F S two point two की स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का eight G B RAM plus one twenty eight G B ROM वाला वेरिएंट आपको करंटली देखने को मिलने वाला है twenty three thousand nine hundred ninety nine rupees में। तो दोस्तों ये तो थे हमारे लिस्ट के top five best Vivo smartphone, जो कि फाइव जी स्मार्टफोन्स भी हैं और जिनकी प्राइसिंग आपको बारह तेरह हजार से लेकर बीस हजार के आसपास देखने को मिल जाएगी। कुछ स्मार्टफोन मैंने बीस हजार से ज्यादा के भी बताए हैं। अगर आप बजट बढ़ा सकते हैं तो आप उनके साथ जरूर जा सकते हैं। बाकी अगर आप एक लिमिटेड बजट के साथ आए हैं तो मेरे ख्याल से जो वीवो की तरफ से T two X, T one five G और टी टू फाइव जी के साथ आप जरूर जा सकते हैं। भाई दोस्तों आज की जबरदस्त वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही होगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, चैनल को भी subscribe कर दीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।